हेलो दोस्तों, मैं Nigamananda Sahoo स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं common myths about SIP, यानी SIP के बारे में हम क्या सोचते हैं, common myths क्या है उसके बारे में ही हम बात करने वाले हैं। पहला जो है कि हम ये सोचते हैं कि SIP cannot be can be done only for equity funds. ऐसा है कि हमारे दिमाग में बैठ गया है कि हम खाली इक्विटी के अंदर ही SIP कर सकते हैं, ऐसा नहीं है, जबकि हम सारे mutual fund के अंदर SIP कर सकते हैं। जैसे अगर हम देखें डेट फंड्स हो, हाइब्रिड फंड्स हो, फंडा फंड्स हो, इंडेक्स फंड हो, थेमेटिक फंड्स हो या एनी अदर फंड हो, जहाँ पे आप SIP के थ्रू इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। ये एक बेनिफिट देता है SIP. यहाँ पे कोई खाली इक्विटी के अंदर इन्वेस्टमेंट नहीं किया जाता है। सो, ये आप दिमाग से ये हटा सकते हैं कि ये जो SIP है आप किसी भी mutual fund के अंदर कर सकते हैं, चाहे हाइब्रिड हो, डेट हो या फंडा फंड हो, इंडेक्स फंड हो, कहीं भी हो आप उसको कर सकते हैं, SIP इसके अंदर कर सकते हैं। ओके, सो नेक्स्ट पॉइंट की अगर बात करें, इसमें सेकंड मिथ ये है कि SIP cannot be modified once selected. एक बार SIP चुन लिया तो आप उसको चेंज नहीं कर सकते। ये एक गलत है, क्योंकि आपको SIP अगर करना है तो आप पहले चूज़ कर सकते हैं SIP अमाउंट, कौन सा फंड चूज़ कर सकते हैं। अगर आपको अगर अच्छा नहीं लगता है तो आप इसको चेंज कर सकते हैं, चाहे आपका फंड हो या आपका कैपिटल जो अमाउंट हो, इसके साथ साथ आपका टेनर जो हो, पीरियड हो, सारे आप आप अल्टर कर सकते हैं आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से। अगर आपको लग रहा है कि नहीं SIP ये फंड गलत चुन चुना है आपने, तो आप चेंज कर सकते हैं, या अमाउंट चाहे तो उसको घटा सकते हैं या बढ़ा सकते हैं, या तो आप चाहे तो इसका जो टर्म है यानी पीरियड है उसको आप घटा सकते हैं या बढ़ा सकते हैं। तो ये ये कॉमन मिथ होता है क्लाइंट के अंदर कि SIP को हम मॉडिफाई नहीं कर सकते हैं बाद में। अगर तीसरा मिथ की अगर बात करें, SIP is only for small investors. ऐसा दिमाग में होता है कि छोटे इन्वेस्टर्स जो होते हैं वो खाली SIP कर सकते हैं, बड़ा इन्वेस्टर जो एच एन आई क्लाइंट होते हैं वो नहीं कर सकते हैं। ये एक गलत धारणा है, गलत इंप्रेशन है, क्योंकि यहाँ पे SIP में ऐसा कोई लिमिटेशंस नहीं है कि खाली छोटा इन्वेस्टर ही कर सकता है, क्योंकि यहाँ पे जो लार्ज अमाउंट SIP होते हैं ज़्यादातर एच एन आई जो होते हैं वो भी अपना SIP के थ्रू इन्वेस्टमेंट करते हैं, क्योंकि SIP आपको रेगुलर इंटरवल पे इन्वेस्टमेंट करने का मौका देता है, इन्वेस्टमेंट करने का ऑप्शन देता है। सो, इसीलिए एच एन आई क्लाइंट्स भी, यानी जो वेल्दी इन्वेस्टर्स होते हैं वो भी मार्केट कंडीशन, क्योंकि मार्केट तो वोलेटाइल होता है, तो उसके चलते वो भी SIP के थ्रू इन्वेस्टमेंट करते हैं। ये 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 सब के लिए है, ऐसा नहीं कि खाली छोटे इन्वेस्टर ही कर सकते हैं, सो सब चूज़ कर सकते हैं। सो नेक्स्ट है SIP गारंटीज रिटर्न। ये एक मिथ है जो सबके दिमाग में होता है कि क्या कि SIP में कोई गारंटीड रिटर्न नहीं होता है, क्योंकि यहाँ पे मार्केट जो है बुलिश मार्केट में भी SIP कंटिन्यू करना चाहिए और बेरिश मार्केट में भी कंटिन्यू करना चाहिए। और ये जो है इसमें कोई फिक्स रिटर्न नहीं होता है, क्योंकि ये इक्विटी डेट के अंदर इन्वेस्टमेंट होता है, इसमें कोई फिक्स रिटर्न नहीं होता है, इसीलिए SIP कोई गारंटी नहीं देता है। अगर हम नेक्स्ट मिथ की बात करें, it is not recommended, SIP is not recommended during bullish market condition. ऐसा नहीं है क्योंकि बुलिश मार्केट में ही SIP करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये जो है मार्केट एवरी स्टेट में इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। चाहे मार्केट बुलिश में हो चाहे बेरिश में हो, हमेशा इसको कंटिन्यू करना चाहिए, क्योंकि इसमें आपको रूपी कॉस्ट एवरेजिंग का बेनिफिट मिलता है SIP के अंदर। इसीलिए आप इसको चाहे बुलिश मार्केट हो या बेरिश मार्केट हो, हमेशा इसको कंटिन्यू करना चाहिए। सो ये five myths about SIP है। आपको अगर मेरे वीडियो पसंद आया तो Like,share करें, साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं और एक वीडियो के साथ। Thanks for watching.